हेलो साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपका अपना परिवार madhavncertclasses में। तो साथियों, आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे हिंदी class 10th के हिंदी के आठ पार्ट देखेंगे। पंडित बिरजू महाराज के द्वारा लिखा गया जित जित में निरखत हूँ। ठीक है दोस्तों, बता दें कि इस पर एक बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है जिससे आप लोग को याद ही हो जाएगा। तो यहाँ पे याद रखिएगा कि जित जित में निरखत हूँ ये किस इस पाठ के लेखक कौन है, तो पंडित बिरजू महाराज जी हैं। सिंपल सी बात आप लोग को यहाँ पे ट्रिक याद रखना है कि महाराज जी कैसा आशीर्वाद देते हैं, तो जीते रहो जीते रहो। ठीक है, तो आप लोग को याद रखना है, जैसा ही बात आए जीत जीत में निरखत हूँ तो सीधे कह दीजिएगा कि महाराज जी देते हैं आशीर्वाद कि जीते रहो जीते रहो, अर्थात जीत जीत में निरखत हूँ पंडित बिरजू महाराज के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, और पंडित बिरजू महाराज का आप लोग यहाँ पे पहचान सकते हैं, देख रहे हैं यहाँ पे ठुमका लगा के डांस कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे डांस करें, यही है बिरजू महाराज जी। ठीक है, यहाँ पे उनका फैमिली है, यानी उनका पत्नी है और मेम्बर्स हैं। ठीक है, तो यहाँ पर चलिए हम लोग सिंपल सी सारे चीज़ को समझते हुए पूरे पाठ को आपको इसी वीडियो में खत्म कर दिया जाएगा और हर क्वेश्चन आंसर भी आप लोग को बन जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग समझ गए हैं कि जित जित में निरखत पंडित बिरजू महाराज जी के द्वारा लिखा गया है। महाराज जी कैसा आशीर्वाद देते हैं, जीते रहो जीते रहो, अर्थात जीत जीत में निरखत हूँ। तो यहाँ पर देखिए रसीम वाजपेयी द्वारा किया गया है साक्षात्कार। यहाँ से देखिए क्वेश्चन आपको पूछा जाता है कि जित जित में निरखत पाठ जो है क्या है, साक्षात्कार है, निबंध है, कहानी है। तो यहाँ पर आपको याद रखिएगा ये साक्षात्कार है, यानी जो है पंडित बिरजू महाराज और रसीम वाजपेयी जो कि उनका शिष्य थे। ठीक है, पंडित महाराज जी का प्रिय शिष्य थे रसीम वाजपेयी जी। ठीक है, तो इन्हीं के दोनों के बीच जो कुछ बातचीत हुआ था उसी का अंश विशेष इस पाठ में हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पे हम लोग पहले पाठ परिचय देख लेते हैं। यहाँ पे कि प्रस्तुत पाठ बिरजू पंडित बिरजू महाराज के प्रिय शिष्य प्रसिद्ध नृत्य गान नृत्य गाना रसीम वाजपेयी की पत्रिका नटरंग से लिया गया। याद रखिएगा यहाँ पे वाजपेयी जी के किससे लिया गया, पत्रिका नटरंग से लिया गया है ये। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बिंदु है, तो इसको आप लोग को याद रखना है कि जित जित में निरखत पाठ जो है रसीम वाजपेयी के किस पत्रिका से लिया गया है, तो नटरंग से लिया गया है। तो सिंपल सी बात ये याद रखना है आप लोग को। उसके बाद हम लोग देखेंगे लिया गया है यह पाठ रसीम जी की और महाराज जी। यहाँ पर देखिए यह पाठ रसीम जी की महाराज जी यानी पंडित बिरजू महाराज जी से हुई बातचीत का संपादित है, यानी जो बातचीत किया उसी का अंश है। साक्षात्कार के माध्यम से पंडित बिरजू महाराज के व्यक्तित्व एवं उनके कृतित्व की झलक मिलती है। ठीक है, यानी उसकी बातचीत जो हुई उस बातचीत से जो है उनकी व्यक्तित्व और उसकी उसकी जो है उनके कृतित्व की झलक मिलती है। तो क्या झलक मिलती है ये सारे चीज़ आपको चलिए यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। अब हम लोग देखेंगे यहाँ पे लेखक परिचय। ठीक है, यानी बिरजू महाराज के बारे में, पंडित बिरजू महाराज के बारे में, उसके पूरे जीवन शैली के बारे में जो बातचीत हुआ था उनके और उनके शिष्य रसीम वाजपेयी जी के बीच में, वो बात हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए है महान शास्त्रीय कलाकार बिरजू महाराज का जन्म जो है चार फरवरी दिन शुक्रवार, जिसको उर्दू में शुक्रवार को जुम्मे भी कहा जाता है, जुम्मे का दिन। ठीक है, तो यहाँ पे जन्म जो हुआ था बिरजू महाराज जी का चार फरवरी उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी को सुबह आठ बजे के आसपास हुआ था और उस दिन बसंत पंचमी का दिन था। कितना सुहाना दिन था बसंत पंचमी, जिसको क्या कहते हैं, ऋतुओं का राजा माना जाता है बसंत पंचमी। इसी दिन जो है माँ सरस्वती जी की पूजा भी होती है। तो इन्हीं दिन इनका जन्म हुआ था, पंडित बिरजू महाराज जी का जन्म कब हुआ था? तो बसंत पंचमी के दिन हुआ था। और ये आज़ादी से, यानी हम लोग के आज़ादी से नौ साल पहले हुआ था, उन्नीस सौ अड़तीस में इनका जन्म हुआ था। कहाँ हुआ था जन्म, ये बात भी यहाँ पे है, लखनऊ में हुआ था, जो कि यूपी के राजधानी पड़ते हैं लखनऊ। तो लखनऊ के जफरीन अस्पताल में हुआ था। इनके पिताजी 22 साल से रामपुर में रहते थे। इनके पिताजी जो थे सो 22 साल से रामपुर में रहते थे। लखनऊ घराने के वंशज, देखिए लखनऊ घराने के वंशज और सातवीं पीढ़ी के कलाकार के रूप में बिरजू महाराज ने कथक नृत्य के माध्यम से देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी अपना परचम लहराए थे, यानी विदेशों में भी इनका नाम हुआ करता था। ये डांस करने में बहुत ही माहिर थे, अच्छे डांस कर लेते थे, ठीक है। बिरजू पंडित बिरजू महाराज जो है अच्छे डांस कर लेते थे ये, ठीक है। तो इसके माध्यम से ये देश विदेश में भी अपनी परचम लहराए हुए थे। इनका संबंध विभिन्न राजघरानों, इनके बड़े बड़े घरों से जो है इनका संबंध था। बड़े बड़े राजघरानों यानी राजाओं के दरबारों में ये जाते थे और डांस करते थे। रामपुर, पटियाला, रायगढ़ आदि घरानों से आना इनका जाना रहता था, यानी ये जो है रायपुर, पटियाला या फिर रायगढ़ से इसका जो है आना जाना बराबर आते जाते रहते थे, ठीक है। इसके बाद इन्होंने देखिए यहाँ पे ये महत्वपूर्ण बिंदु याद रखना है कि इन्होंने हिंदुस्तानी डांस म्यूजियम म्यूजिक दिल्ली में रहकर तीन साल तक काम किए थे। इसने इन म्यूजिक जो होता है, एक होता है यहाँ पे क्लब था हिंदुस्तान डांस म्यूजिक जो दिल्ली में है, अभी भी है, वहाँ पर इन्होंने पंडित बिरजू महाराज जी ने तीन साल तक काम किए थे। इस प्रकार अनेक स्थानों से सभाओं में, आयोजनों में पंडित बिरजू महाराज ने अपने कथक नृत्य यानी अपने नृत्य को दिखाई। बहुत जगह वो गए थे और लोगों को ऐसे डांस करते थे कि लोगों को वह मनमोह लेते थे, यानी लोगों को मतलब वो बहुत ही अच्छे डांस कर लेते थे। यानी हंसमुख चेहरा के थे, व्यवहार भी उसका हंसमुख था, इससे लोग उन पर आकृष्ट आकृष्ट आकर्षित हो जाते थे, ठीक है। सभी लोग को वो आकर्षित कर लेते थे, इस प्रकार से डांस करते थे पंडित बिरजू महाराज। उसके बाद देखिए यहाँ पे कथक नृत्य के क्षेत्र में इन्होंने परंपरा की प्रामाणिकता की रक्षा करते हुए उसे अनेक नई दिशाओं में विस्तार दे देकर यह सिद्ध किया कि शास्त्रीय कक्षा स्थिर नहीं बल्कि इसमें निरंतर गतिशीलता है। यानी देखिए बिरजू महाराज जो है अपनी परंपरा यानी घर की जो परंपरा होता है उनकी सभी चीज़ को देखते हुए, रक्षा करते हुए भी उन्होंने नई दिशाओं में विस्तार देकर यह सिद्ध कर दिया कि किसी भी कक्षा यानी कोई भी काम किया तो निरंतर यानी निरंतर सतत प्रयास करने से और गतिशीलता बनाए रखने से उन्हें उन्होंने इस क्षेत्र में यह बताना चाहा यानी पा सकते हैं। तो उन्होंने इस क्षेत्र यानी नाटक के क्षेत्र या डांस करने के क्षेत्र में उन्होंने बताना चाहा कि नई पीढ़ी के लिए कोई कई संभावनाएं मौजूद है। जैसे हंसमुख मिलन सार और भोले भाले दिखने वाले बिरजू महाराज अपने व्यक्तित्व से सबका दिल जीत लेता था, ठीक है। इनका जो था एकदम भोले भाले लगते थे, हंसमुख चेहरे के थे, मिलन सा इनका पिताजी भी जी भी थे, इसी इसी भावना के थे। तो उनके बारे में भी हम लोग नीचे पढ़ेंगे, सारे चीज़ आपको डिटेल्स में हर मुख्य बिंदु पर हम लोग देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, ये सभी था आप लोग का था लेखक परिचय। अब हम लोग देखेंगे पाठ परिचय, पाठ का सारांश देखेंगे, ठीक है। बिरजू महाराज भारत के एक ऐसे कलाकार थे जिन्होंने अपनी प्रतिभा से समस्त विश्व को यानी पूरे वर्ल्ड में आलोकित किया। वह जो है अपने इंडिया का नाम भी रोशन किया। एक कथक नर्तक थे, ठीक है। याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि बिरजू महाराज क्या थे, क्या थे, तो वो एक नर्तक थे, कथक नर्तक थे। उनमें गजब की फुर्ती था, उनके पैरों में जो था एकदम मतलब बिजली के तरह ऐसे थे, विद्युत की तरह गति करते थे, अजीब डांस कर लेते थे, बहुत ही अच्छे डांस करते थे। उनके शरीर में फुर्ती बहुत ज़्यादा थे, ठीक है, बिरजू महाराज जी के, ठीक है। वो डांस से ही जो है देखिए फे-, फेमस हो गए। यहाँ पर देखिए समर्पित कर दिया था। वे बड़े ही हंसमुख और मिलनसार व्यवहार कुशल व्यक्ति थे, बहुत ही हंसमुख, हमेशा उनका फेस हंसमुख ही रहता था, ठीक है। घो-, घोर अभाव में भी जीना कोई उसने उनसे सीखे, यानी जो है उनको बहुत कठिनाई होने के बाद भी वो जो है अच्छे से वो मतलब जी पाते थे और अच्छे से व्यवहार कर पाते थे। पता नहीं चलता था कि उनके अंदर जो है किसी प्रकार की म-, मतलब किसी तरह का कष्ट है या फिर दिक्कत है, ऐसे वो व्यवहार करते थे। इस प्रकार से उनसे कोई भी अभाव जीना सीखे। यहाँ पर है फिर भांति पल-, पलायनवादी नहीं थे, बल्कि दुख में कह कहे लगाकर उसे झेलना भी जानते थे। ये देखिए दुख को भी झेलना जानते थे, तो इतना मेहनत करते थे, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखेंगे उनकी ईश्वर के प्रति बहुत आस्था था, ठीक है। बिरजू महाराज जो है ईश्वर के प्रति गहरी आस्था रखता था, ठीक है। आज कौन सा कला प्रेमी होगा जो बिरजू महाराज को नहीं जानता होगा, यानी अभी के दुनिया में जो भी कलाकार होंगे वो बिरजू महाराज को ऐसा नहीं होगा कि नहीं जानते होंगे, सभी लोग जानते होंगे जो भी कलाकार के क्षेत्र में अभी होंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए जनसाधारण से लेकर समस्त कला प्रेमियों के बीच बिरजू महाराज आदरणीय स्थान प्राप्त किए, यानी सभी अच्छे अच्छे कलाकारों के बीच इन्होंने अपना स्थान प्राप्त किया, अच्छे स्थान प्राप्त किए। अपने अथक साधना एवं अथक प्रयास से इन्होंने निष्ठा और कल्प-, कल्पनाशील सर्जनात्मकता, सर्जनात्मकता के सहयोग से ही बिरजू महाराज लक्ष्य तक पहुंचे और बहुत ही फेमस हो गए। यहाँ पर देखिए फिर से है बिरजू महाराज, बिरजू महाराज लखनऊ घराने के वंशज हैं। वे सातवीं पीढ़ी के सौम्य हंसमुख मिलनसार सहज भाव युक्त बच्चों का भोलापन जैसा गुणों से युक्त कलाकार थे। वो सातवें पीढ़ी में उनका जो है जन्म हुआ था उनके वंशज में, ठीक है। लखनऊ में बिरजू महाराज का जन्म हुआ और रामपुर में उनके पिताजी लंबे समय से रह रहे थे साथ में, तो इसलिए वो भी वहीं रहते थे, ठीक है। पूरा परिवार रहता था, इसलिए बिरजू महाराज का बचपन वहीं बीता था, ठीक है, रामपुर में ही बीता था।
बिरजू महाराज के पिता लंबे समय से यहाँ पे रह रहे थे। वहाँ देखिए उन्होंने उनके पिताजी एक नवाब के साहब के यहाँ काम करते थे, जहाँ वो 22 वर्षों तक काम किया। वह अब वहाँ से जान छुड़ाना चाहता था। बिरजू महाराज अब वहाँ से सोच रहा था कि यहाँ से किसी तरह निकल जाए, इसलिए रोज हनुमान जी से वो पूजा पाठ भी करते थे। कौन थे? बिरजू महाराज, कि हमें कब नवाब साहब यहाँ से काम से छुट्टी मिल जाए, यानी यहाँ से हम लोग को छुटकारा मिल जाए, तो प्रार्थना करते थे। जब नौकरी छूट गई तो उन्होंने हनुमान जी को प्रसाद भी चढ़ाए थे। देखिए जब उनकी मन्नतें पूरा हो गए तो वो हनुमान जी को प्रसाद भी चढ़ाए थे बिरजू महाराज जी। देखिए जब पिताजी जौनपुर मैन मैनपुरी का नपुर, देहरादून, कलकत्ता, मुंबई आदि जगहों पर नृत्य प्रोग्राम में जाते तो बिरजू को भी साथ लेते। उनके यानी उनके पिताजी जी जो भी थे वो भी डांस ही करते थे। तो वो जहाँ भी जाते थे, जैसे देहरादून, कलकत्ता, मुंबई, जहाँ भी जाते थे, जहाँ भी प्रोग्राम हुआ तो वहाँ पे बिरजू महाराज को साथ में ले जाते थे। इस प्रकार उन्होंने उनका गुरु की बात किया जाए तो उनका गुरु भी थे, सो वही थे। अब हम लोग मुख्य मुख्य पॉइंट अब आने वाला यहाँ पर देखिए, महाराज चाचा जी के साथ बिरजू महाराज ने कलकत्ता में प्रोग्राम दिया था, दिया तो उन्होंने सर्वोत्तम पुरस्कार, उन्हें उन्हें सर्वोत्तम पुरस्कार। देखिए यहाँ से आप लोग को एक पॉइंट निकल रहा है कि बिरजू महाराज को पुरस्कार कहाँ पे मिला था, तो कलकत्ता में एक प्रोग्राम किया था जहाँ से उनको क्या मिला था, तो उसको सर्वोत्तम यानी सबसे बड़ा पुरस्कार मिला था उनको। नृत्य की शिक्षा के लिए बिरजू महाराज को पहले दिल्ली के हिंदुस्तानी डांस अकादमी से जुड़े और वहाँ के कपिल जी तथा लीला कृपला कृ कृपा कृपलानी के संपर्क में आए, यानी दो आदमी थे उनके संपर्क में आए और संपर्क में आए तो बिरजू महाराज के गुरु उनके बाबूजी थे। याद रखिएगा बिरजू महाराज के गुरु कौन थे, तो उनके बाबूजी थे और गुरुवाइन यानी आगे हम लोग देखेंगे उनकी माँ जो थे उनकी गुरुवाइन थे, ठीक है। माँ को वो हमेशा अपना जज मानते थे, ठीक है। ये सारे हम लोग इसी वीडियो में देखेंगे। यहाँ पे देखिए सारा चीज़ लिखा हुआ है। तो दोस्तों अगर आप लोग इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप लोग अगर टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो वहाँ से कर सकते हैं, वहाँ से आप लोग को सीधे इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। और इसका हम लोग क्वेश्चन आंसर भी देखेंगे, इसलिए आप लोग भागेगा नहीं, वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे है बिरजू महाराज अपने बाबूजी के मृत्यु के बाद वो दर दर भटकने लगे। उसके बाद उनको क्या हो गया, देखिए सिर्फ वह ग्यारह वर्ष के थे, उसी अवस्था में उनके पिताजी मर गए थे, ठीक है। तो चलिए बिरजू महाराज उसके बाद क्या हुआ, बिरजू महाराज के एक चाचा भी थे, ठीक है। याद रखिएगा बिरजू महाराज के चाचा थे, वे कर्ज लेकर मतलब शंभू महाराज, याद रखिएगा शंभू महाराज बिरजू महाराज के कौन थे, तो चाचा थे। ये क्वेश्चन भी आप लोग को पूछा जाता है, काफ़ी ये पॉइंट याद रखना है। जो जो मुख्य बिंदु है उसको आप लोग को बता रहे हैं, आप लोग याद जरूर लीजिएगा और ध्यान रखिएगा। देखिए उसके बाद क्या है, यहाँ पर देखिए बहुत मेहनती थे बिरजू महाराज। देखिए चार बजे सुबह उठते थे, पाँच से आठ बजे तक वो रियाज करते थे, यानी वो रिहर्सल करते थे, यानी रिवाइज करते थे अपने डांस को, या फिर जो भी तबला वबला बजाने उनको बहुत कुछ बजाने भी आता था, ठीक है। यहाँ पर देखिए जैसे गिटार या, या फिर वो सितारा गिटार का प्रैक्टिस चलता रहता था ताकि काम का बोझ हल्का हो, यानी ये सब भी वो बजाते रहते थे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हारमोनिया, तबला और सरोद आदि बजाना जानते थे। बिरजू महाराज की अवस्था 18 वर्ष की थी, तो यानी जो जब वो 18 वर्ष के हुए तभी उनका शादी कर दिया। उनका मम्मी ने सोचा, उनकी माँ ने सोचा शादी कर दी। माँ ने यह सोची सोचती थी कि इसके पिता तो यह शुभ दिन नहीं देखे, यानी इनके पिता तो शादी नहीं देखे, उनसे पहले मर गए, कहीं हम भी नहीं मर जाएं, इनके लिए इनका जो है शादी जो है अठारह वर्ष में ही कर दिया गया था। याद रखिएगा बिरजू महाराज जी का शादी कितने वर्ष में हुआ था, तो अठारह वर्ष में। ये सब जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप लोग को याद कर लेना है, ठीक है। उसके सारे यहाँ पर है तो उतना मैं पढ़ के यहाँ पे तो नहीं बता सकता हूँ आप लोग को, जो मुख्य बिंदु था उसको आपको समझा चुके हैं। अगर कुछ इसमें बच गया होगा तो आप लोग इसका पीडीएफ आप लोग को दे दूंगा टेलीग्राम पर, वहाँ से आप लोग इसको देख सकते हैं और अच्छे ढंग से देख सकते हैं। चलिए हम लोग यहाँ पे धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए एक बात उन्होंने बोले थे कि आजकल के जो है वो देखिए कैसे करते थे, दिन रात वहाँ पे होता था, डांसर थे तो दिन रात डांस करते थे। आज के जो डांसर हैं, आज के कलाकार हैं, सब क्या खोजते हैं कि स्टेज ख़राब है, अच्छा स्टेज चाहिए, बड़ा टेढ़ा है, गड्ढा है, यानी ये सब बहाना होता है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे अब हम लोग का क्या है ये खत्म होने की और है चैप्टर। अब हम लोग चलेंगे यहाँ पे क्वेश्चन आंसर कुछ देख लेंगे, उसके बाद आप लोग को सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर भी बताऊंगा। यहाँ पे पहले हम लोग इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लेंगे और कुछ क्वेश्चन आप लोग से भी पूछा जाएगा, तो इसके लिए भागेगा नहीं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन है आप लोग के सामने, जीत जीत में निरखत हूँ पाठ क्या है। दोस्तों यह पाठ क्या है, तो यह एक साक्षात्कार है। राइट आंसर आपका हो जाएगा घ हो जाएगा, ठीक है। ऊपर ही हम लोग बताए थे, अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो देख सकते हैं ऊपर जाके, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं, पिछले वीडियो में भी बता चुके हैं। तो जीत जीत में निरखत हूँ पाठ क्या है, तो एक साक्षात्कार है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं दो नंबर क्वेश्चन है, पंडित बिरजू महाराज किस कला से संबंधित है, यानी किस कला से थे, तो वह नृत्य कला से थे। राइट आंसर आपका ख हो जाएगा, नृत्य कला से, यानी डांस करते थे। नाट्य कला मत मानिएगा, कभी कभी ये विद्यार्थी समझते हैं तो यहाँ पे गलती हो जाएगा। यानी नृत्य, यानी नृत्य मतलब होता है डांस करना, यानी नृत्य कला से थे वो, ठीक है। और नाट्य कला एक चैप्टर होता है सिर्फ। चलिए यहाँ पे तीन नंबर बात करते हैं क्वेश्चन, बिरजू महाराज का साक्षात्कार किसने किया था, यानी बिरजू महाराज का जो है साक्षात्कार किसने किया था, तो रसीम वाजपेयी जी किया था। राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे ख हो जाएगा, ठीक है। यानी उनका जो है किसके साथ बातचीत हुआ था, तो रसीम वाजपेयी जी, ठीक है। और बिरजू महाराज के शिष्य थे रसीम वाजपेयी जी। चलिए आगे बढ़ते हम लोग चार नंबर क्वेश्चन देखते हैं। इस चैप्टर का चार नंबर क्वेश्चन है, पंडित बिरजू महाराज की गुरुवाइन कौन थी। दोस्तों आप लोग को बताए थे गुरुवाइन कौन थी, तो उनकी माँ, ठीक है। उनकी माँ जो है उनकी गुरुवाइन थी, और गुरु कौन थे, तो उनके पिताजी थे। तो याद रखिएगा उनके पिताजी उनके गुरु थे और उनके मम्मी क्या थे, गुरुवाइन थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग पांच नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बिरजू महाराज को संगीत अकादमी पुरस्कार किस वर्ष मिला था, तो दोस्तों उनको जो है कलकत्ता में मिला था, उन्नीस सौ पैंसठ में मिला था। राइट आंसर आपका क हो जाएगा। यहाँ पे बता देंगे दोस्तों जो चैप्टर बच गया है या फिर जो बचा हुआ है वो सब भी आपको मिल जाएगा, बारी से इस चैनल पर मिलता रहता है और मिल जाएगा। अगर आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी दबा लीजिए, ताकि ऐसे ऐसे आने वाले और वीडियो भी आप लोग को मिल जाए। देखिए यहाँ पे छः नंबर क्वेश्चन, बचपन में बिरजू महाराज को किस चीज़ का शौक था, तो हैट पहनने का, जो कि एक डांस में पहना जाता है, पैर में पहनने वाला आता है, हैट पहनने का शौक था उनको, ठीक है, बचपन में बिरजू महाराज जी को। चलिए यहाँ पे हम लोग आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं, सात नंबर क्वेश्चन, बिरजू महाराज के पिताजी की मृत्यु कैसे हुई थी? देखिए उनके पिताजी की मृत्यु जो हुआ था लू लगने से हुआ था, यानी जो है धूप में निकले थे, लू लग जाने के कारण हुआ था। तो क आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर पहला। चलिए कौन आठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बिरजू महाराज की ख्याति किस रूप में था, यानी किस क्षेत्र में ख्याति प्राप्त था? तो याद रखिएगा नर्तक में, ठीक है, नर्तक में राइट आंसर आपका ख हो जाएगा, यानी डांस करने में उनका ख्याति प्राप्त था, यानी वो एक डांसर थे। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे नौ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, कथक के लालित लालित्य का कवि किसे कहा गया? देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे क्या है, कथक के ललित्य का कवि किसे कहा गया है? तो एकदम याद रखिएगा बिरजू महाराज जी को कहा गया है। राइट आंसर आप लोग का हो जाएगा यहाँ पे क हो जाएगा, ठीक है, कथक के ला, ललित्य का कवि किसे कहा गया है? तो बिरजू महाराज जी को कहा गया है। अगर इस चैप्टर से कुछ भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा तो यहाँ से ही रहेगा, एक भी क्वेश्चन आपको बाहर नहीं रहेगा। तो चलिए यहाँ पे है पंडित बिरजू महाराज का गंडा बांधा, यानी देखिए ये क्वेश्चन कंप्लीट नहीं है तो इस क्वेश्चन को आप लोग यहाँ पे आंसर इसका नहीं बता रहा हूँ, ऐसे इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे पिताजी, ठीक है, पिता, लेकिन क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट नहीं है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा, अगर इसी प्रकार और वीडियो आपको चाहिए तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।